Hello everyone, welcome you are at Lokesh sir unlimited study zone. So guys, chapter चल रहा है हमारा मैकेनिकल प्रॉपर्टीज़ ऑफ फ्लूइड और पिछले क्लासेस में हमने जो स्टार्ट किया था इस चैप्टर को, इसमें कुछ क्वेश्चन हो गए थे। सबसे पहले हमने पढ़ाया था what do you mean by pressure, pressure की मीनिंग क्या होती है, ओके, ये हमने कर लिया था। फिर उसके बाद में हमने पढ़ा था what is Pascal's law, Pascal's law क्या हुआ करता है, ये भी हमने देख लिया था। देन इसके बाद the kerosene, mercury and water fill up the same depth at the bottom of the column, water column which liquid the pressure is maximum, ये भी देख लिया था किसका प्रेशर सबसे ज़्यादा होगा। Why is the dam water reservoir thick at the bottom, ये भी देख लिया था हमने कि जो रिजर्वर या डैम का जो सरफेस एरिया, सरफेस होता है वो सबसे ज़्यादा क्यों होता है, थिक होता है at the bottom. And the atmosphere pressure equal to 760 metre of H G, what does it mean, बताया था मैंने कि अगर आप सी लेवल पे मरकरी को उल्टा करके रखेंगे तो मरकरी में जो मरकरी भरेगा उल्टा करके उसको रखेंगे, उसको ऑन कर दो जल्दी, हाँ, तो यदि आप ओके, तो देखिए atmospheric pressure at the equal to 760 M M of H G है ना, व्हाट डज इट मीन, ये मैंने बता दिया था आपको कि अगर आप सी लेवल पे देखेंगे, इन्वर्ट करके एक ट्यूब को रखेंगे, बैरोमीटर जिसको बोलते हैं, अगर मरकरी के ऊपर, तो इसकी जो हाइट बनेगी वो कितनी बनेगी बच्चों, 760 एम एम। क्लियर है आपको ये सब चीज़ें। What will be the effect on mercury level of the barometer if a small hole is made on the upper portion, ये मैंने बताया था यदि आप होल कर देंगे तो अंदर का प्रेशर और बाहर का प्रेशर क्या हो जाएगा, इक्वल, और ये लेवल डिक्रीज होकर के नीचे तक आ जाएगा। ओके, तो the level of the mercury will be fall. ये क्वेश्चन हमने कर लिए थे, अब आगे इसको हमको करना है। देन मैंने आपको बताया था लास्ट क्वेश्चन हमारा चल रहा है, what do you mean by cohesive force and adhesive force. तो कोहेसिव फोर्स क्या होता है, the force of attraction between the molecule of a same substances is called cohesive force. Same type के सबस्टांसेस के बीच का जो फोर्स होता है ये एक प्रकार का इंटरमॉलिक्यूलर अट्रैक्शन है। क्या है बच्चों, इंटरमॉलिक्यूलर अट्रैक्शन ही होता है कोहेसिव फोर्स, एक प्रकार का ये इंटरमॉलिक्यूलर अट्रैक्शन होता है। Okay, so the force of attraction between molecules of the same substance is called cohesive force. और दूसरी बात करते हैं एडहेसिव फोर्स की, तो the force of attraction between the molecule of different substance is called adhesive force. Different जो मॉलिक्यूल होते हैं उनमें काम करने वाला जो फोर्स होता है उसको हम क्या बोलते हैं? एडहेसिव फोर्स, ठीक है ना। जो डिफरेंट मॉलिक्यूल होते हैं उनमें बीच में काम करने वाला फोर्स एडहेसिव फोर्स होता है। मैंने आपको लास्ट क्लास में फेविक्विक का एग्जांपल दिया था कि जो फेविक्विक होता है वो क्या हुआ करता है, जैसे कि ये एक प्लास्टिक है, ये यहाँ से और ये प्लास्टिक यहाँ से टूट चुका है, तो आप क्या करते हैं इसके बीच में आप फेविक्विक भर देते हैं। तो फेविक्विक जो अट्रैक्शन करता है ना वो ये यहाँ इस लेयर के बीच में और इस लेयर के बीच में इसका अट्रैक्शन होता है, इन दोनों के बीच में, ठीक है ना। मतलब ये फेविक्विक भरा हुआ है, एक अट्रैक्शन यहाँ पर बनेगा और एक अट्रैक्शन यहाँ पर बनेगा और फेविक्विक इस दोनों को ऐड कर देगा, तो Fevikwik is a adhesive. Okay, next, अब यहाँ से आज जो मेन टॉपिक हमको स्टार्ट करना है, जो डिस्कस करना है, सबसे पहला है what is surface tension. What is surface?
Tension.
बेटा हर एक लिक्विड का एक ये प्रॉपर्टी होती है, है ना। हर एक लिक्विड का प्रॉपर्टी होती है जिसके कारण वो लिक्विड जो होती है एकदम तनी हुई दिखाई देती है। फॉर एग्जाम्पल, आप यदि वाटर सरफेस को देखें, कहीं पर वाटर को रख देंगे, कोई भी आप लिक्विड रख दीजिए, तो वाटर की जो सरफेस होती है एकदम आपको बिल्कुल फ्लैट दिखाई देती, दिखाई देती नहीं दिखाई देती? दिखाई देती ना। तो ये जो क्यों होता है? ये इसलिए होता है क्योंकि यहाँ पर जैसे एक मॉलिक्यूल मैं आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ ये मॉलिक्यूल है, इसको ये वाला मॉलिक्यूल इसके साइड वाला मॉलिक्यूल भी खींच रहा है, एक अट्रैक्शन फोर्स लग रहा है, क्योंकि है क्या वाटर मॉलिक्यूल है ऊपर यहाँ पे, तो ये वाला मॉलिक्यूल भी इसे खींच रहा है, इसके सामने वाला भी क्या है खींच रहा है इधर की तरफ, इसके इधर वाला भी क्या कर रहा है खींच रहा है, इसके इधर वाला भी क्या कर रहा है खींच रहा है, इसके इधर वाला भी खींच रहा है, और चारों तरफ वाले ऐसे ऐसे, हवा में तो होगा नहीं कुछ क्योंकि पानी है भाई, पानी तो लेयर इसमें ना, तो सरफेस में सारे के सारे क्या कर रहे हैं खींच रहे हैं, ऐसा नो।
Yes sir.
तो अपनी पोजीशन में ये बिल्कुल खिंचे हुए रहते हैं, सब पर एक फोर्स लगता है, इसलिए ये खिंची मेम्ब्रेन के जैसे बिहेव करते हैं, ओके। और इसलिए ये जो प्रॉपर्टी कहलाती है इनकी वाटर सरफेस टेंशन कहलाती है। ये मेम्ब्रेन एग्जिस्ट करती है सरफेस टेंशन के कारण। किसके कारण?
Surface.
Surface tension. अगर सरफेस टेंशन नहीं होता तो ये भी उबड़ खाबड़ होती मेम्ब्रेन। क्या होती ये?
उबर।
उबड़ खाबड़, समझ गए ना। मतलब विदाउट फ्लो, पानी या फ्लो नहीं होता, शांत रहता है, तो आपने देखा होगा वो मेम्ब्रेन बन जाती है। ग्लास आपने देखा होगा पानी के ऊपर, वो एक मेम्ब्रेन बन जाती है, क्लियर है। उस पर कोई कचड़ा चढ़ा आ जाता है तो तैरने लगता है भाई, डूबता क्यों नहीं है? डूबता क्यों नहीं है? क्योंकि वो तना हुआ है सरफेस, क्या है वो? तना हुआ है, समझ गए ना। कई बार उसको पेनेट्रेट नहीं कर पाता, ऊपर ही तैरता रहता है। स्पेशली आपने देखा होगा मच्छर कभी देखा होगा यदि, तो मच्छर जो होता मर जाए यदि तो ऊपर तैरता रहता है, है ना। और मच्छर अंडे भी देती तो ऊपर ही देती है, पानी के ऊपर। मच्छर जो एग्स देती है वो कहाँ देती है? मॉस्किटो जो एग देती है वो कहाँ देती है? पानी के ऊपर। इनको लार्वा बोलते हैं भाई साहब, ये जुड़ जाते हैं इकट्ठे, तो ये सफ़ेद सफ़ेद ऐसे लसलसे टाइप के थोड़े से दिखाया करते हैं, है ना। इनको बोलते हैं लार्वा। क्या बोलते हैं इनको? लार्वा। उनके अंदर कई हजारों करोड़ों उनके अंडे हुआ करते हैं, ठीक है ना जी? तो ये क्यों भाई, ये क्यों है? क्योंकि ये एक बड़ी, यहाँ पर एक मेम्ब्रेन है जो आपस में बिल्कुल चारों तरफ से खींची हुई है। और मेम्ब्रेन क्यों खींची हुई है? क्योंकि वाटर के मॉलिक्यूल में सरफेस टेंशन होता है। क्या होता है? Surface tension. अब सरफेस टेंशन को हम मेजर कैसे करेंगे, उसका एक तरीका होता है। सरफेस टेंशन को मेजर करने का एक तरीका होता है। तो पहले मैं सरफेस टेंशन की डेफिनेशन बताता हूँ। What is surface tension? In equilibrium the force acting per unit length of an imaginary line drawn on the liquid surface. In equilibrium मतलब बाहर से नेट फोर्सेस वगैरह क्या हो उस पर जीरो हो। इक्विलिब्रियम मतलब कि मोशन किसी प्रकार का ना हो। The force acting per unit length on the imaginary line drawn on the liquid surface. भाई साहब ये कोई लिक्विड रखा हुआ है, इस लिक्विड के ऊपर आप एक इमेजिनरी लेंथ डाल दीजिए, लाइन बना दीजिए, ओके। अब इस इमेजिनरी लाइन पर आपके पास कुछ फोर्स लग रहा होगा इधर की तरफ, और इसके ही इक्वल अमाउंट ऑफ फोर्स कितना लग रहा है इधर की तरफ, यस और नो। तो इस पर लगने वाला नेट फोर्स कितना भाई साहब, एफ है ना। The sir perpendicular to the, देखिए the force acting per unit length on the imaginary line, यदि मान लीजिए एल लेंथ पर लगने वाला फोर्स कितना है एफ, तो यूनिट लेंथ पर लगने वाला फोर्स कितना होगा F by L, F by L. Line drawn, imaginary line drawn on the liquid surface perpendicular to the line. देखिए भैया फोर्स कहाँ लग रहा है, परपेंडिकुलर ही तो लग रहा है, क्योंकि मैंने बताया था वाटर मॉलिक्यूल एक दूसरे को दूसरे की तरफ खींचते हैं, तो जो फोर्स लगेगा वो कैसा लगेगा, परपेंडिकुलर ही तो लगेगा। तो हम भी तो परपेंडिकुलर फोर्स की बात कर रहे हैं। And tangential to the surface, हाँ सरफेस के ऊपर ही तो है, पानी नीचे है ना, तो फोर्स परपेंडिकुलर लग रहा है, मगर टेंजेंशियल पानी के लेयर के तो ऊपर ही लग रहा है फोर्स, जैसा नो। तो भैया is called surface tension, is called surface tension. इसकी यूनिट क्या होती है, न्यूटन पर मीटर। क्लियर हो गया, क्लियर हो गया जी। अब देखिए सरफेस टेंशन को क्या रिड्यूस किया जा सकता है, how can the surface tension of a liquid be reduced. बिल्कुल सही बात है, सरफेस टेंशन को आप रिड्यूस कर सकते हो अगर आप इसको टेम्परेचर को गर्म कर देंगे। क्या कर देंगे, गर्म कर देंगे। समझ में आ गया? तो आप देखेंगे जो इंप्योरिटी होंगी बड़े आराम से घुल जाती है, नीचे चली जाती है तैर करके, ये नो डिप करके। क्लियर हो गया ना, गर्म कर देने से। और यही कारण होता है जो सूप होता है लोग गर्म पीना पसंद करते हैं। क्या पीना पसंद करते हैं, गर्म, क्योंकि गर्म चीज़ों का सरफेस टेंशन कम होता है। क्या होता है, सरफेस टेंशन कम होता है। और ठंडी चीज़ों का सरफेस टेंशन क्या होता है, ज़्यादा। चाय भी गर्म होती है तो आपने देखा होगा उसके ऊपर पपड़ी नहीं बनती है, बट जैसे चाय ठंडी होती जाती है उसके ऊपर क्या बन जाती है, पपड़ी। ये सुनो, क्लियर हो गया ना। तो वो एक अलग फिनोमेनन है, मगर जुड़ी हुई इसी से है कि गर्म चीज़ों का सरफेस टेंशन जो होता है वो बेटा कम हुआ करता है। समझ गए ना, क्लियर हो गया। इसलिए चीज़ें उसके अंदर आराम से डिप कर जाती हैं। ठंड में भी आपको गर्म पीना अच्छा लगता है, चाय तो वैसे ही लगती है, गर्म पी जाती है, और ठंड में गर्म पानी पीना अच्छा रहता है क्योंकि गर्म पानी का सरफेस टेंशन कम होता है। सरफेस टेंशन क्या होता है, कम होता है। गर्म पानी की लेयर का जो खिंचाव होता है वो कम होता है। गर्म पानी से कपड़े धोने में मैल जल्दी छूट जाता है। क्यों?
भाई सरफेस टेंशन कम रहेगा मतलब इनके बीच में फोर्स कम रहेगा। फोर्स कम रहेगा तो ये आपस में ना जुड़ करके सीधे किससे पंगा ले लेंगे? डर्ट से। किससे पंगा ले लेंगे? डर्ट से। ये देखिए कपड़े हैं, है ना, ये जा करके डर्ट में जाकर पंगा ले लेंगे और जा करके उस डर्ट से लड़ाई करके डर्ट को भगा देंगे। क्लियर हो गया जी? तो how can surface tension of a liquid is reduce? Surface tension of the liquid can be reduce by increasing temperature.
temperature
एक और रास्ता है भाई साहब, इंप्योरिटी मिलाना। कैसी मिलाना?
इम्प्योरिटी
इंप्योरिटी। अगर आप, अगर आप मिसिबल लिक्विड मिला, मतलब क्या बोलते हैं उनको, सोल्यूबल, अगर आप सोल्यूबल इंप्योरिटी मिलाएँगे भाई साहब तो सरफेस टेंशन बढ़ेगा। क्या बढ़ेगा?
बढ़ेगा।
सरफेस टेंशन बढ़ेगा। समझ गए ना? अगर आप सोल्यूबल मिलाएँगे तो। और अगर आप इनसोल्यूबल मिलाएँगे तो सरफेस टेंशन डिक्रीज हो जाएगा। क्या हो जाएगा सरफेस टेंशन?
डिक्रीज
जैसे कि आपने क्या किया कि पानी है, बाउल में भरा हुआ है, और पानी में आपने भाई साहब शक्कर मिला दी। क्या मिला दी?
शक्कर
तो पानी जो है और थिक हो जाएगा, गाढ़ा हो जाएगा। क्या हो जाएगा? गाढ़ा। क्लियर हो गया ना? तो पहले तो लेयर इतनी थी कि मच्छर ही अंदर आ रहा था, अब बन गया भाई साहब रसगुल्ले का शीरा। क्या बन गया रसगुल्ले का शीरा? इतनी मिला दी। बोलो जी हाँ, क्लियर है। आपने इसके अंदर कोई फूल डाल दिया, क्या डाल दिया? फूल या पत्ती डाल दी, वो पत्ती भी अंदर नहीं घुस पाएगी, हाँ या ना, क्योंकि इतना थिक हो गया है ये कि उसकी लेयर को पेनेट्रेट नहीं कर पाएगी। आपको पता है कि जब घर में मच्छर ज़्यादा हो जाते हैं तो पानी के ऊपर केरोसिन का छिड़काव किया जाता है। किसका छिड़काव किया जाता है?
केरोसिन
केरोसिन का, क्योंकि केरोसिन जो है वो है भैया इनसोल्यूबल। क्या है वो?
इनसॉल्यूबल
और वो इसके साथ मिलते ही पानी का सरफेस टेंशन कम कर देता है। तो जो लार्वा होता है ना, जो अंदर बाहर तैर रहा था, वो जा करके पानी के अंदर डिप करके मर जाता है। समझ गए भाई साहब? जो पहले सरफेस में तैर रहा था वो अंदर चला जाएगा और मार डालेगा। चलिए क्वेश्चन अगला है, why hot soup taste better than cold soup. भाई मैंने अभी बात बता दी इसकी, गरम सूप जो होता है वो बेटर लगता है कोल्ड सूप से। क्यों? Soup is a liquid, whenever a liquid is heated its surface tension decreases and get more spread in the tongue. भैया सरफेस टेंशन क्या हो जाएगा? डिक्रीज हो जाएगा। सरफेस टेंशन डिक्रीज हो जाएगा तो चिपक के रहने की टेंडेंसी मॉलिक्यूल की कम हो जाएगी और दूर दूर भागेंगे। बोलिए हाँ है ना। तो जो आपकी टंग है उसमें वो दूर दूर तक स्प्रेड होगा। कहाँ तक भैया?
दूर दूर
दूर दूर तक स्प्रेड हो जाएगा और आपको मजा, टेस्ट आएगा, मजा आएगा, है ना। Surface tension decrease and gets more spread in the tongue and reaches to the sensitive layer rather than cold soup. समझ गए ना? और आपकी जितनी सेंसिटिव लेयर्स हैं एक एक कोने कोने में पहुंचेगा। क्लियर है ना? अगर ठंडा सूप ऐसा नहीं होगा भाई साहब। Hence hot soup taste better than cold soup. समझ गए ना? तो गरी ची-, गर्म चीज़ों का एक और फ़ायदा है कि वो आपके जीभ के कोने कोने में पहुंचती हैं और जहाँ जहाँ तक आपके ये रिसेप्टर्स होते हैं उन सब रिसेप्टर्स को उत्तेजित कर देती है, उन सब रिसेप्टर्स को फ़ायदा मिलता है, स्वाद का आनंद मिलता है। अगला टॉपिक है भाई, what is angle of contact. What is angle of,
Contact.
hmm, बेटा लिक्विड जो होता है ना वो एक शेप बनाता है, या तो कॉन्वेक्स या तो कॉन्केव या तो फ्लैट। ये देखिए ये गिलास है या कोई वेसल है और बच्चों इसमें आपने कोई लिक्विड रखा है, तो ये जैसे पानी रखा है मैंने, तो ये पानी है, ये पानी का ये जो चांद देख रहे हो ना इस तरीके का, ऐसे ही बनता है भाई साहब। क्यों? क्योंकि पानी और ग्लास के बीच में होता है कौन सा फोर्स? एडहेसिव फोर्स। कौन सा फोर्स?
Adhesive.
एडहेसिव। इसकी वजह से पानी ग्लास के ऊपर हमेशा चढ़ता है। मैंने आपको बोला था उस दिन एक्टिविटी जाकर के देखिएगा, ग्लास की दो स्लाइड लीजिएगा, कांच की दो स्लाइड, समझ गए ना, और इसके बीच में पानी की बूंद डाल दीजिएगा। क्या डाल दीजिए? पानी की बूंद। अब पानी की बूंद डालने के बाद आप इसको मल दीजिएगा और फिर आप इसको अलग-अलग करके दिखाइएगा, ऐसे उठा करके सामने से, स्लाइड करके नहीं, क्या करके, सामने से। आप इसको अलग-अलग नहीं कर पाएंगे, सामने से आप इसको उठा नहीं पाएंगे। आई बात समझ में? कारण एडहेसिव फोर्स होता है, पानी थोड़ा सा इससे प्यार के चक्कर में ऊपर चला जाता है। बोलो हाँ है ना, क्योंकि एडहेसिव फोर्स है भाई, पसंद तो करेगा कांच को। तो ग्लास के अंदर तो है ही, अब ग्लास के अंदर तो भरा हुआ है, थोड़ा सा और ऊपर चला जाएगा। इस चक्कर में आप देखिए ये जो, ये जो कहलाता है इसको बोलते हैं मिनिस्कस। क्या बोलते हैं भाई साहब?
Meniscus.
हम्म, ये जो शेप बन रहा है ना इसको बोलते हैं मिनिस्कस। क्या बोलते हैं इसको?
Meniscus.
मिनिस्कस। इसको हिंदी में बोलते हैं चंद्राकार। क्या बोलते हैं? चंद्राकार, क्योंकि चांद के आकार का बोल रहा है, इसको हिंदी में चंद्राकार बोलते हैं। अब यहां देखिए दो चीजें हैं, ये देखिए एक लिक्विड बाउंड्री है और ना, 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 लिक्विड बाउंड्री नहीं, ये ग्लास बाउंड्री है। कौन सी बाउंड्री है? Glass boundary. और ये है इसका मेनिस्कस और ये है इसके मेनिस्कस पर खींचा गया टेंजेंट। बोली हाँ ना। तो मेनिस्कस पर खींचे गए टेंजेंट यानी लिक्विड की बाउंड्री पर खींचे गए टेंजेंट और यहां पर बेटा जो एंगल बनता है इसको बोलते हैं एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट। क्या बोलते हैं?
Angle of contact.
कॉन्टैक्ट। मैं आपको बता दूं, अगर एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट एक्यूट होगा तो फोर्स होगा कौन सा? एडहेसिव। कौन सा फोर्स होगा भाई साहब?
Adhesive.
और अगर angle of angle of contact अगर ऑबट्यूज होगा तो फोर्स होगा कोहेसिव। क्या होगा बेटा?
Cohesive.
कोहेसिव, ठीक है ना। अगर आप कांच में मरकरी को भरेंगे, अगर आप कांच में मरकरी को भरेंगे, ये कांच का बाउल है और आपने इसके अंदर मरकरी यहां तक भर दिया, तो आप मरकरी ऑटोमेटिकली ये शेप ले लेती है बच्चों, ऐसी वाली।
क्योंकि मरकरी जो है कांच के साथ संपर्क आने का विरोध करती है। देखिए, कांच के संपर्क में आना नहीं चाहती। एक था वो ऊपर चढ़ रहा था, कांच को लिपट रहा था, और ये कांच को लिपटना नहीं चाह रही। हाँ या ना? तो अब देखो भैया, अब देखते हैं एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट कहाँ। ये है अंदरूनी सरफेस, है कि नहीं है बोलो? और ये है इसका टेंजेंट। इसके बीच का कोण बताइए आपको कैसा दिख रहा है, ऑब्ट्यूज की ऑक्यूट? ऑब्ट्यूज। कैसा एंगल है? ऑब्ट्यूज। समझ में आ गया? तो बताइए कौन सा फोर्स प्रबल होगा, एक कोहेसिव कि एडहेसिव?
Cohesive.
Cohesive. ठीक है बेटा जी, आ गया समझ में? इसीलिए मरकरी जो होती है वो कांच में अपने आप को बिल्कुल समेट लेती है, जहाँ होगी बिल्कुल अलग थलग होगी। ऐसे नहीं कि आप इसको ठोक दो ना, इसको आप ठोक दो, ये फैलेगी इतने देर के फटाक से समेट करके अपने आप को गोला कर लेगी कांच के अंदर। समझ गए ना?
Yes.
क्योंकि अपनी जिंदगी में इतनी मस्त है, इसको कोहेसिव फोर्स है इसके अंदर, खुद के अंदर लपेटती है अपने आप को। ये कांच से नफरत करती है, भाई मुझे तुम्हारे साथ पंगा नहीं पालना। समझ गए ना? आप इसको ऐसे दबा, दबा दोगे किसी चीज़ से, थोड़ी देर के लिए स्केल स्केल से दबा दोगे, ऐसी फ्लैट हो जाएगी, और जैसे आपने स्केल हटाया ये अपने आप को फिर से समेट लेगी। किसका परिणाम है ये? बोलना जोर से।
Cohesive.
हाँ, कोहेसिव फोर्स का। अब अगला टॉपिक, ये तो हो गया। अब मैं डेफिनेशन तो पढ़ दूँ भाई। The angle of tangent to the liquid surface, the angle of tangent to the liquid surface, याद रखना लिक्विड सरफेस का, at the point of contact, at the point of contact make with the solid surface inside the liquid, make with the solid surface inside the liquid is called angle of contact. The angle that tangent to the liquid surface, ये देखिए जो tangent to the liquid surface है, ये लिक्विड सरफेस है, ये लिक्विड सरफेस की टेंजेंट है, कहां पर? जहां पर ये कांटेक्ट कर रही है, tangent at the point of contact, at the point of contact है ना, जिस पॉइंट पर ये कांटेक्ट कर रही है, make with the solid surface, ये सॉलिड सरफेस यानी ग्लास की सरफेस है, है ना, इनसाइड द लिक्विड, लिक्विड के अंदर, with the solid, with the solid surface, ये सॉलिड सरफेस यहां वाली, इनसाइड द लिक्विड, लिक्विड के अंदर का, क्योंकि भैया ग्लास का थोड़ा हिस्सा बाहर भी है, ग्लास का थोड़ा हिस्सा अंदर भी है, तो बाहर वाले से एंगल नहीं चाहिए, किससे चाहिए अंदर? एंगल अंदर वाले से। Is called angle of contact. समझ में आया कि नहीं आया बताइए? क्लियर हो गया? अब अगला टॉपिक है व्हाट इज कैपिलरी। अगला टॉपिक हम पढ़ने वाले हैं कि कैपिलरी क्या है।
कैपिलरी क्या है? कैपिल, देखिए अब कैपिलरी क्या है भाई साहब, कैपिलरी का एग्जांपल देने के लिए सबसे बेस्ट तरीका है। आपने वो देखे होंगे यार, आप तो बायो वाले बच्चे हो, सुने होंगे जाइलम फाइलम क्या बोलते हैं यार बायो में?
Phloem.
हाँ जाइलम फ्लोएम बोलते हैं ना। वो पेड़ के नीचे जड़ें जो होती हैं वो पानी ले जाती हैं, ले जाती हैं, और पतले पतले रेसे होते हैं मेरे ख्याल से, है ना, जमीन से पानी खींचने वाले, है ना, इन्हीं को जाइलम बोलते हैं ना, क्या बोलते हैं?
Yes sir. Yes yes sir.
जाइलम। तो ये पतले जो रेसे होते हैं, ये पतले रेसे एक्चुअली से एक छो बिल्कुल पतली पतली कैपिलरी का काम करती हैं। क्या करती हैं?
Capillary.
कैपिलरी का काम करती हैं। और कैपिलरी का एक विशेष गुण होता है बच्चों कि ये लिक्विड को ये ऊपर की ओर खींचता है।
Yes sir.
जब आप दिवाली में दिए रखते हैं, दिवाली में क्या रखते हैं?
दिए।
दिए, तो यहाँ तक ऑयल भरो और दिए की बाती बनाओ और बाती को जितनी थोड़ी सी डिप करी डिप कराओ और बाकी का एरिया बाहर की तरफ छोड़ दो। आधे घंटे बाद आइए, आप देखिए ये पूरा का पूरा क्या हो जाएगा, तेल से डिप हो जाएगा, भले आपने अंदर डिप नहीं किया है।
Yes yes sir.
समझ रहे हैं जी, ठीक है ना?
Yes sir.
हाँ, और ये अपने आप तेल इस पे चढ़ जाएगा। अब के समय में वो चिमनियाँ नहीं चलती हैं, पहले चिमनी चलती थी, डिब्बी चलती थी गांव में, मिट्टी का तेल रहता था, उसके अंदर एक बाती है, लालटेन देखा होगा आप लोगों ने, लालटेन अभी ऐसे ही चलता है, इसके ऊपर बाती निकलती थी, वह तेल भरा रहता था, ये डूबी रहती थी, अपने आप तेल ऊपर चढ़ जाता था, इसमें आग लगा देते थे, आग जलती रहती थी। ये क्या है, ये ये कहलाती है, ये जो ये पतली सी जो बत्ती डली हुई है, इसको, इसके अंदर जो पतली पतली रेशे होते हैं जिनसे तेल जाता है, इनको बोलते हैं कैपिलरी। क्या बोलते हैं?
Capillary.
कैपिलरी। और तेल बढ़ने की प्रोसेस को बोलते हैं हम कैपिलरी राइज। क्या बोलते हैं बेटा?
Capillary.
Capillary rise. What is capillary? The phenomenon of ascending and descending of liquid in a capillary is called capillarity. The phenomenon of ascending and descending, दोनों चीजें होती हैं भाई साहब लिक्विड के आधार पे कि लिक्विड कैसा और कैपिलरी कैसी है, इस बेस पर डिपेंड करेगा दोनों चीजें हैं। The phenomenon of ascending and descending of a liquid in a capillary is called capillarity, is called capillarity.
Capillarity.
तो हमने डिफाइन किया यहाँ पे कैपिलरिटी को। In kerosene lamp oil rises in the wick, wick यानी बाती, विक यानी बाती, due to the capillarity, due to capillarity.
बाती। Capillary.
Capillarity के कारण जो तेल होता है वो ऊपर चलता है। ठीक है भाई साहब, क्लियर हो गया।
Yes.
ठीक, नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, it is difficult to pour mercury in thermometer tube. Thermometer tube में मरकरी जो होता है उसको it is difficult to pour the mercury in thermometer tube, why? Answer, it is because the angle of contact for mercury glass pair is 135 degree. मैंने अभी बताया था आपको कि मरकरी और ग्लास का एंगल ऑब्ट्यूज होता है, देखा था ना आपने, ये एंगल होता है लगभग लगभग 135 डिग्री।
Yes. Yes sir.
कितनी डिग्री भाई साहब?
One thirty five.
135 डिग्री। अब ये रखा हुआ है मरकरी खूब सारा, आपने यहाँ से लाए ट्यूब और आपने डाल दी, मालूम मरकरी क्या हालत होगी, चिढ़ता है ना वो मरकरी जो है यहाँ से और यहाँ से, ऐसा आपने डायग्राम देखा होगा आपके बुक में बना हुआ है, इस तरीके से भाग लेगा, बोलो हाँ है ना, क्योंकि एंगल उसको कितना बनाना है 135, समझ गए?
Yes sir. Yes. Thirty five.
तो बड़ी दिक्कत होती है, तो उसको पढ़ रहे हैं हम लोग। It is so because the angle of contact for mercury glass plate is 135 degree, there one end of thermometer tube is dipped into mercury and the level of mercury in it falls. It is so because the angle of contact for mercury glass pair is 135 degree, therefore one end of thermometer tube is dipped into mercury. जब व्हेन लिखा है, जब एक एंड थर्मोमीटर ट्यूब का मरकरी में डिप किया जाता है, thermometer tube is dipped into the mercury, then the level of mercury in it falls. जो लेवल ऑफ मरकरी होता है इसके अंदर का, वो क्या हो जाता है, फॉल्स हो जाता है। क्या कह रहा है देखिए, इसका कहना है कि जो मरकरी का लेवल होगा वो खुद भी खुद फॉल हो जाएगा। मतलब यदि आपके इसके अंदर थर्मोमीटर के अंदर मरकरी भरी हुई है, थर्मोमीटर के अंदर मरकरी भरी हुई है, तो वो क्या करेगी, अंदर इधर आना चाहेगी, कोहेसिव फोर्स, सॉरी हाँ कोहेसिव, कोहेसिव फोर्स मेंटेन करेगी ना, क्या करेगी, कोहेसिव फोर्स मेंटेन करेगी, तो लेवल डाउन हो जाएगा उसका, और यहाँ पे मरकरी जो है इधर थी तो कम होते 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 यहाँ तक आ जाएगी, ठीक है ना।
Maintain.
Once again, it is so because the angle of contact of the mercury glass pair is 135, therefore one end of the thermometer tube is dipped into the mercury, then level of the mercury in it falls. चलिए डन। अगला क्वेश्चन प्रेशर से, मैंने लास्ट क्लास में बताया था कि जो प्रेशर होता है वाटर कॉलम का या किसी भी लिक्विड कॉलम का, अगर आप एच गहराई पर प्रेशर देखते हैं तो एच गहराई पर प्रेशर होता है इस कॉलम का रो जी एच, याद आया?
Yes.
ये होता है rho g H. The blood pressure in humans is greater than feet than the brain. Why? सीधी बात है भैया, pressure is directly proportional to height.
Height.
अब हाइट भैया ये यूजुअली नीचे से नापी जाती है, मगर भैया याद रखिएगा लिक्विड में जो हाइट होती है वो ऊपर से नापी जाती है। किसमें नापी जाती है?
ऊपर।
ऊपर से। समझ में आया? तो प्रेशर जो होता है वो हाइट के हिसाब से कहाँ पर ज़्यादा होगा? पैरों में। कहाँ पर ज़्यादा होगा? क्योंकि गहराई के हिसाब से पैर नीचे हैं। The distance feet from heart is greater, therefore blood pressure feet is greater. Pressure maintain कौन करता है? हार्ट। तो हार्ट से जनरेट होगा प्रेशर, परंतु डिस्टेंस ज़्यादा है, गहराई ज़्यादा है सोर्स से, इसलिए फीट का प्रेशर क्या होगा? ग्रेटर होगा। एनसीईआरटी क्वेश्चन। बोलिए समझ में आया कि नहीं आया? अब अगला है, there is a risk of getting burst of blood vessels as go up high altitude. भाई जैसे जैसे आप ऊपर जाएँगे तो आपके ब्लड वेसल्स फटने का रिस्क होता है। क्यों? ये माउंट एवरेस्ट है मान लो, क्या है भाई साहब, और यहाँ पर एक बंदा चढ़ा हुआ है, बोलिए हाँ ना, ये धरती पे, धरती पे प्रेशर एट वन एटीएम है, कितना है?
Mount Everest. One eighty.
One ATM. One ATM बहुत प्रेशर है। और ये जो बंदा है, इस बंदे की ये हाथ की आपको वेसल दिख रही है, ये, ये देखिए हाथ की वेसल है। इस जब ये नीचे है तो इसके हाथ की वेसल पे वन एटीएम का प्रेशर ऊपर से इसके वेन्स पे लग रहा है, बोलो हाँ है ना, और अंदर धक्का धक खून दौड़ रहा है, बोली जी हाँ है ना, वो भी प्रेशर लगा रही हैं, वो भी उनका कुछ ना कुछ प्रेशर है, और दोनों प्रेशर लड़ करके मेंटेन करे हुए हैं, है ना।
Yes.
ये कहता है कि तुम, ये कहता मेरे को बाहर आन दो फट करके, मैं फाड़ दूँगी वेन्स को। ये कहता अरे कैसे फाड़ दोगे, हम दबाए तो बैठे हैं। अच्छा निकालो जरा फाड़ करके, समझ में आया? ये ऊपर गया, ऊपर जाते ही भाई साहब बाहर का प्रेशर क्या हो गया, कम हो गया। क्या हो गया प्रेशर बाहर का कम हो गया।
Come.
जो वन एटीएम था वो कट करके मान लो आ गया जीरो पॉइंट फोर एटीएम। कितने एटीएम?
Zero point four eighty.
अब अंदर वाली जो वेन्स जिनके अंदर खून दौड़ रहा था, वो बाहर का प्रेशर कम हो गया और अंदर का प्रेशर तो वही बना हुआ है, क्योंकि हार्ट तो उतने ही जोर से धड़क रहा है। बोलो हाँ या ना, धड़क रहा कि नहीं धड़क रहा? तो ये जो वेन्स है जिनके अंदर खून भाग रहा है, इन्होंने प्रेशर दे दिया। अब बाहर से उतना नहीं लग रहा है, बाहर से क्या लग रहा है, कम लग रहा है। बोलो हाँ, तो फाड़ दिया इसने, क्या कर दिया इसने, फाड़ दिया और नाक से खून बहने लग गया, नाक से खून बहने लग गया। आई बात समझ में?
There is a risk of getting burst of the blood vessels as we go up higher altitude. Why? At higher altitude, atmospheric pressure become very low. Hence, blood pressure of the human body becomes very effective. बढ़ नहीं जाता है। तुम्हारे नंबर कम आए इसलिए हमारे ज़्यादा दिख रहे हैं। समझ में आया? हमारे नंबर ज़्यादा नहीं आए हैं, तुम्हारे कम आए हैं इसलिए क्या दिख रहे हैं? ज़्यादा। तो ऊपर जाने पे बॉडी का प्रेशर बढ़ नहीं गया है, बाहर का कम हो गया है, हाँ या ना? इसलिए हमारा बॉडी का प्रेशर जो है ज़्यादा समझ में आ रहा है। समझ में आया कि नहीं आया? Due to blood pressure, due to the blood pressure there is a high risk that blood vessels might be burst. समझ गए? इसीलिए भैया ब्लड प्रेशर वाले मरीजों को हाई एल्टीट्यूड की जगह पर जाने नहीं दिया जाता। समझ गए? क्लियर हो गया? पहले उनकी या तो जाँच होती है या तो जाने ही नहीं दिया जाता। साठ साल के ऊपर वालों को तो बिल्कुल मना है, ठीक है ना? नहीं तो अपना डेथ सर्टिफिकेट पहले जमा करा के जाइए कि जा रहे हैं, अब लौट के नहीं आएँगे। ठीक, अगला question number sixteen, what is the shape of meniscus of mercury and water in glass capillary? भैया मरकरी का क्या बताया था मैंने, हम बोलो कॉन्वेक्स।
Convex.
ये मरकरी जो होता है ऐसा उठ जाता है ग्लास में, ओए ये देखो ये कॉन्वेक्स है। और वाटर का कैसा होता है? ऐसा कॉन्केव। बोले क्लियर है? At what temperature the surface tension of a liquid becomes zero? कोई किसी का ना रहा। क्रिटिकल टेम्परेचर, क्रिटिकल टेम्परेचर पे सब लिक्विड का सरफेस टेंशन क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। समझ गए ना? क्रिटिकल टेम्परेचर पे लिक्विड का सरफेस टेंशन क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। आई बात समझ में ना? अब अगला प्रॉपर्टी आती है, what is viscosity? What is, याद रखिएगा विस्कोसिटी प्रॉपर्टी है और विस्कस फोर्स एक फोर्स है।
Viscous.
विस्कोसिटी क्या है? प्रॉपर्टी। किसकी? लिक्विड की। किसकी property? It is the property of liquid. It is the property of liquid. मैं कहूँगा रेदर लिक्विड की जगह फ्लूइड भी यूज कर सकते हो आप। It is the property of fluid by virtue it opposes the relative motion between the two layers. It opposes the relative motion between two layers. ये वो प्रॉपर्टी है जिसके कारण ये दो लेयर के रिलेटिव मोशन का अपोज होता है। इस प्रॉपर्टी के कारण दो लेयर्स के रिलेटिव मोशन का क्या होता है?
Oppose.
अपोज होता है। समझ गए? इसको आपको समझना हो तो बेस्ट एग्जांपल है, घर में शहद हो तो आप शहद को रखिएगा एक बाउल में या कहीं भी और शहद को उड़ेलिएगा।
शहद को क्या करिएगा? उड़ेलिएगा। और शहद के बहने का आप पैटर्न देखिएगा। शहद इस तरीके से पहली लेयर, बोलो हाँ, और शहद के ऊपर जैसे ही आप दूसरी लेयर डालोगे, बोलो हाँ है ना, ठीक है ना, ये स्लो डाउन हो जाएगी।
Yes sir.
क्या हो जाएगी? स्लो। ये इसके ऊपर चलेगी तो ये, ये, ये इसके आगे चलने का प्रयास करेगी, मगर इसको पीछे की लेयर इसको शांत करेगी, ठीक है ना, तब विस्कोसिटी की फीलिंग आएगी आपको, ठीक है ना। जब आप ऐसे ऐसे लेयर दर लेयर, लेयर दर लेयर, लेयर दर लेयर बनती जाएगी तो एक लेयर के ऊपर दूसरी लेयर चलना तो चाहती है, मगर एक प्रकार का फ्रिक्शन फोर्स है जो इस लेयर के मोशन का क्या करता है, अपोज करता है, और ये बेचारी यहीं की यहीं थमी रह जाती है। बोलिए हाँ है ना, ठीक है ना।
Yes sir.
जब आप हनी कभी डालते हैं तो आप देखिएगा एक ही प्लेस पे आप हनी डालेंगे तो ये लेयर बनेगी और फिर उसके ऊपर दूसरी लेयर बनेगी, फिर वही खत्म हो जाएगी, फिर तीसरी लेयर वहीं से बनेगी आपकी। तो आपको लगेगा कि कभी ये आगे तो बढ़े, बट वो आगे नहीं बढ़ेंगी। समझ में आया कि नहीं आया?
Yes sir.
So it is the property of liquid by virtue it opposes the relative motion between two layers. Arrange the following ascending their viscosity. Ascending order में भाई साहब, तो सबसे कम किसकी, फिर किसकी, फिर किसकी, ग्रीस की।
Water. Honey. Green.
तो वाटर की सबसे कम, फिर उससे बड़ी हनी की, फिर उससे बड़ी ग्रीस की। तो ये सिंपल नॉलेज वाले क्वेश्चन है। अब अगला क्वेश्चन आता है ट्वेंटी, ट्वेंटी क्वेश्चन है, what do you mean by an ideal fluid? Ideal fluid क्या होता है? The liquid which is incompressible and non viscous, and non viscous. तो भैया ऐसा तो कोई फ्लूइड है ही नहीं कि जो बिल्कुल इनकम्प्रेसिबल हो और non viscous, is called ideal fluid. अब फ्लूइड की मैं जब बात, बात करूँ, देखिए फ्लूइड, फ्लूइड की कंप्रेसिबिलिटी बहुत कम होती है, गैस की ज़्यादा होती है, मगर फ्लूइड की कंप्रेसिबिलिटी क्या होती है, बहुत कम। आपको पता होगा जो फ्लूइड होते हैं, जो लिक्विड होते हैं और गैस होती हैं, अब फ्लूइड में हालाँकि गैस भी आ गई, फ्लूइड में क्या आ गई, गैस भी आ गई।
Gas.
आपको पता होगा गैसेस के बीच में मॉलिकुलर का गैप क्या होता है, बहुत कम होता है। क्या होता है, बहुत कम। गलत बोल रहा हूँ भाई साहब, ज़्यादा होता है। क्या होता है, ज़्यादा होता है।
ज़्यादा।
तो आप इनको आसान से पिस्टन लगा करके यहाँ से इनको कंप्रेस कर सकते हो। बोलो हाँ जी। तो फिर भी कह रहा है कि ऐसी गैसेस जिनकी कंप्रेसिबिलिटी ना हो, समझ गए ना, जिनकी कंप्रेसिबिलिटी ना हो। So the liquid which is incompressible and non viscous, non viscous मतलब जिनमें विस्कसिटी का बिल्कुल भी फीचर ना हो, जो बिल्कुल विस्कस फोर्स ना लगाएँ, ठीक है ना, उनको हम बोलते हैं ideal fluid. Next, define streamline flow. कोई जानता है स्ट्रीमलाइन फ्लो क्या होता है? फ्लो दो प्रकार के होते हैं बेटा। फ्लो कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के, बताता हूं। टाइप ऑफ फ्लो, फ्लो दो प्रकार के होते हैं। एक कहलाता है स्ट्रीमलाइन फ्लो, स्ट्रीमलाइन फ्लो। और दूसरा कहलाता है turbulent flow, turbulent flow. Streamline flow अगर आपने कभी बचपन में सटक चलाई है, अगर सटक से पानी बहाया है तो आपने देखा होगा। अगर आपने सटक से पानी यूज किया है तो आपने देखा होगा। अगर आपने सटक चलाया है और एक सेज आती है, बिल्कुल यहाँ से क्रिस्टल क्लियर वाटर निकलता है एकदम, इतना प्यारा कि आप आर पार देख पाएँ, और बिल्कुल नोजल के शेप का, नोजल के शेप का, ठीक है ना।
Shape.
मतलब फीलिंग ये होती है कि बिल्कुल सारी लिक्विड की जो लाइंस हैं वो अपने पीछे वाले पाथ को फॉलो कर रहे हैं, ठीक है ना। तो इसको हम बोलते हैं स्ट्रीम लाइन। क्या बोलते हैं इसको हम?
Streamline.
Stream line. और दूसरा टर्बुलेंट, तो खर्र खचर खचर वाला पानी जो होता है, या कभी गाड़ी धुलवाने गए हो, गाड़ी धुलवाने गए हो तो गाड़ी धुलवाने जब जाते हैं तो पानी की स्पीड इतनी ज़्यादा होती है कि वो जो होता है स्पिन करते हुए निकलता है। कैसे करते हुए निकलता है?
Pen.
स्पिन करते हुए। तो ये एक तरीके का टर्बुलेंट फ्लो होता है। इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, आप धीरे धीरे पढ़ेंगे। तो what do you mean by streamline flow? When a liquid flows in such that that any particle passing through a certain point follows the same path of its preceding particle through that point. हर अगला पार्टिकल, हर पिछला पार्टिकल अपने पहले वाले पार्टिकल को फॉलो करे। समझ में आ गए? The flow of the liquid is called streamline flow. तो ऐसा जो फ्लो होता है लिक्विड का उसको हम क्या बोलते हैं? स्ट्रीमलाइन फ्लो। तो एक बार फिर से स्ट्रीमलाइन फ्लो देख लेते हैं। स्ट्रीमलाइन फ्लो क्या होता है? When in a liquid flows in such way that the particle passing through a certain point follows the path of its preceding particle passing through that point. जैसे मान लीजिए ये एक सिंगल पहली स्ट्रीम लाइन है, ये, ये दूसरी, ये तीसरी, ये चौथी, खूब सारी स्ट्रीम लाइन होंगी, मगर मजाल नहीं है किसी की कोई इधर से खसक करके इसमें घुस जाए, सब अपना पाथ फॉलो करेंगे। समझ में आ गया?
Yes, sir.
द, है ना, the flow of liquid is called streamline flow. ठीक, क्लियर हो गया कि नहीं हुआ? स्ट्रीमलाइन फ्लो में मैं आपको एक बात बताऊँ कि अगर आप इंजेक्शन से एक इंक इंजेक्ट कर दें यहाँ पे इस फ्लो के साथ, तो जो इंक होगी वो इसमें नहीं जाएगी, इसमें नहीं जाएगी, वो इंक बिल्कुल सीधी सीधी निकल करके इस वाली में ही आएगी जिस स्ट्रीमलाइन में आपने इंजेक्ट करी है इंक। और टर्बुलेंट में पूरा पानी नीला हो जाएगा।
टर्बुलेंट में क्या हो जाएगा? पूरा पानी नीला। समझ में आ रहा कि नहीं आ रहा है? अगला, what do you mean by turbulent flow? Turbulent flow किसे कहते हैं? The flow of the liquid in which motion of the particle are irregular and zigzag. Motion of the particle, ये जो वाटर पार्टिकल होते हैं इनका जो मोशन होता है कहीं भी घुस जाएँगे, irregular zigzag is called turbulent flow. Fast flowing rivers during the flood storms are the example of turbulent flow. समझ में आया?
Yes sir.
लास्ट क्वेश्चन है आज का कि two streamline flow do not intersect each other, why? दो स्ट्रीमलाइन फ्लो जो हैं एक दूसरे को आपस में इंटरसेक्ट कभी क्यों नहीं करते हैं? तो भैया किसी चीज़ की फ्लो की डायरेक्शन पता करनी हो तो क्या करो, उस पर टेंजेंट खींच दो। क्या खींच दो?
Tangent.
अब देखिए इस पॉइंट पर कितनी टेंजेंट मिल रही है, दो, मतलब दो वेलोसिटी है। इस पॉइंट कितनी वेलोसिटी? और आपको पता है कि स्ट्रीमलाइन फ्लो में एक वाटर मॉलिक्यूल की कभी दो वेलोसिटी हो नहीं सकती हैं। तो the tangent drawn at the point of streamline flow shows that the direction of velocity of the flow. If two streamline flow intersect, then the, at the point of intersection there will be two direction of the velocity. यहाँ है ना, which is not possible or impossible.
Not
Therefore, the streamline flow do not have intersect. Okay.